रीवा के चोरहटा थाना क्षेत्र के उमरिया गांव में देर रात एक बड़ा हादसा हो गया। यहां पर मंदिर के गुंबद से टकराकर प्रशिक्षु प्लेन क्रैश हो गया। प्लेन में मौजूद सीनियर पायलट और प्रशिक्षु पायलट गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें उपचार के लिए संजय गांधी अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान सीनियर पायलट की मौत हो गई।
बताया जा रहा है कि चोरहटा हवाई पट्टी से यह प्लेन उड़ा था, जिसके बाद घने कोहरे के चलते प्लेन नीचे रह गया और एक आम के पेड़ में टकराने के बाद मंदिर के गुंबद से जा टकराया। प्लेन के टकराने से मंदिर का गुंबद भी टूटकर नीचे गिर गया। हादसे में प्लेन में सवार दोनों घायलों को स्थानीय लोगों की मदद से उपचार के लिए रीवा के संजय गांधी अस्पताल में भेजा गया था, जहां पर उपचार के दौरान सीनियर पायलट की मौत हो गई, जबकि प्रशिक्षु पायलट की हालत गंभीर बनी हुई है। रीवा के हुए प्लेन क्रैश की घटना में मृतक का नाम विमल कुमार है, जो बिहार के रहने वाले हैं। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है। साथ ही इस बात का प्रयास कर रही है कि इस घटना के पीछे की वजह घना कोहरा था या फिर किसी और वजह से यह हादसा हुआ। घटना की जानकारी लगने के बाद जिला कलेक्टर मनोज पुष्प और एस पी नवनीत भसीन भी मौके पर पहुंचे और घटनास्थल का निरीक्षण किया। साथ ही मामले की जांच को लेकर उचित दिशा निर्देश दिए हैं।
एक अन्य जानकारी के अनुसार चुरहटा जो रीवा में हवाई पट्टी है, वहां पर जो ट्रेनिंग देने वाला व्यक्ति था, जो हवाई ट्रेनिंग चल रही थी, तो कोहरे के कारण से विमान मंदिर के गुम्बद से टकरा के तारों पर झूलकर क्रैश हुआ है। इसमें जो पायलट मृतक हैं वो विमल कुमार हैं, पटना बिहार के रहने वाले हैं। हाल मुकाम उनका रीवा में निर्मल सिटी में था। और एक जो घायल है ट्रेनी सोनू यादव, ये जयपुर के रहने वाले हैं। इनका इलाज चल रहा है। घटना क्यों हुई, कैसे हुई, इनकी कारणों के लिए जांच का आदेश दिया है कि इन सभी बिंदुओं की तत्काल जांच करी जाए और जांच करके रिपोर्ट भी तत्काल प्रस्तुत की जाए। उनकी टेक्निकल टीम बंबई से रवाना हो गई है, जो टेक्निकल टीम भी पहुंच जाएगी शाम तक। उसको इलाके को पूरे को कवर कर दिया गया है, फ्रीज कर दिया गया है। टेक्निकल टीम आने के आने तक और जांच के आदेश दे दिए गए।
की ये घटना है।
ये साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे रात की घटना है और फाल्कन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो यहाँ है उसके ये ट्रेनी पायलट और उनके साथ जो इनके कैप्टन थे वो उनकी ये जो फ्लाइट है वो क्रैश की है और उसमें जो मेन कैप्टन थे उनकी डेथ हो गई थी। उनको रात में ही संजय गांधी अस्पताल ले जाया गया तो वहाँ उनको ब्रॉड डेथ पाया गया है और जो ट्रेनी ले रहे थे उनकी भर्ती कराया गया था। अब आई सी यू से वो जनरल वार्ड में शिफ्ट हो गए हैं। उनको कुछ फ्रैक्चर्स हैं लेकिन आउट ऑफ डेंजर बताए जा रहे हैं। हम लोगों ने डी जी सी ए सेफ्टी को इसका इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है। अभी वहाँ से टीम आएगी शाम तक और पूरे इन्वेस्टिगेट करेगी इसके कारणों के बारे में। इलाके को कार्डन ऑफ किया जा रहा है ताकि जहाँ भी इसके पार्ट्स हैं उन सबको वो एनालिसिस करेंगे। और बाकी ये अच्छी बात है कि कोई और हताहत नहीं हुआ और कोई इस दुर्घटना में और कोई घायल नहीं हुआ है, ना कोई क्षति हुई है।
अभी जो कारण पता चल पा रहे हैं, किन कारणों से यह घटना हुई?
कारण तो जब टीम आएगी तो वही बता पाएगी। वैसे संभावना ऐसी देखी जा रही है कि फॉग और विजिबिलिटी की कम होना कारण हो सकता है।
फाल्कन ट्रेनिंग एकेडमी का जो प्लेन है कल रात को साढ़े ग्यारह पौने बारह के आसपास ये दुर्घटनाग्रस्त हुआ है। इसमें दो लोग सवार थे। इसमें ट्रेनिंग देने वाले जो पायलट थे उनकी डेथ हो गई है और दूसरे व्यक्ति का ट्रीटमेंट अभी चल रहा है मेडिकल कॉलेज में। और अभी पूरे क्षेत्र को हम लोगों ने पुलिस फोर्स लगा के सिक्योर कर लिया है, कॉर्डन ऑफ कर दिया है, जिससे कि जो स्पेशलाइज्ड एजेंसीज अपनी इसमें इन्वेस्टिगेशन करती हैं आगे वो अपनी टीम लेकर आएँ और आगे इन्वेस्टिगेशन अपना कंप्लीट कर सकें और जो भी कारण इसके मूल रहे हैं उसको वो लोग ज्ञात करके अपनी आगे कार्रवाई कर सकें।
जिनकी डेथ हुई है वो कहाँ के रहने वाले हैं, क्या पता चला?
अब डिटेल्स निकाली जा रही हैं। वो यहाँ पर ट्रेनिंग देने का काम करते थे, वर्तमान में वहीं बेस्ड हैं, रीवा ज़िले में उन्होंने उनका निवास है, उनकी फैमिली वहीं रहती है। उनका पिछला बैकग्राउंड और पूरी डिटेल्स अभी हम लोग ज्ञात कर रहे हैं।
रीवा से अनुराग अग्निहोत्री की रिपोर्ट।